जय हिंद। कुछ अपडेट, कुछ सूचनाएं पीएचडी एडमिशन को लेकर पुरानी और नई दोनों आई हैं महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ की तरफ से, और साथ ही साथ 9 फरवरी से लेकर 17 फरवरी तक इन सूचनाओं का संबंध है, क्योंकि अलग-अलग नोटिफिकेशन आए हैं अलग-अलग विभागों को लेकर। इस विश्वविद्यालय के संदर्भ में कौन सी सूचना आपके लिए काम की हो सकती है ये तो आप ही बता पाएंगे मुझको, लेकिन जो सूचनाएं वेबसाइट पर मुझे प्राप्त हुई हैं उनकी जानकारी मैं आपको देने वाला हूं। यदि आपकी भी कोई समस्या है पीएचडी एडमिशन को लेकर या कोर्स वर्क को लेकर, फीस सबमिट को लेकर या इंटरव्यू को लेकर, एंट्रेंस तो अभी हुआ नहीं है नए सत्र का और कब होगा उसकी भी कुछ सूचनाएं हैं तो आपको बताएंगे छोटे से वीडियो में। चैनल को लाइक और वीडियो को सब्सक्राइब, या लाइक सब्सक्राइब उल्टा बोल दिया, जो बोल दिया वो समझिएगा, जो करना है वो करिएगा, लेकिन सूचनाओं को पूरा सुनिएगा। सूचनाएं अच्छी लगे तो शेयर कर दीजिएगा, और कोई डाउट शंका सवाल हो आपके दिल में, दिमाग में, लीवर में, किडनी में, और समय आकर उसको समय से कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। और वीडियो का पहला भाग है, पहली सूचना है 9 फरवरी की, जो बताती है कि यूनिवर्सिटी का एक डिपार्टमेंट है ललित कला विभाग, ललित कला विभाग, जिसमें 9 बच्चों का चयन हुआ है 21 के सत्र में, लेकिन उन्होंने अभी तक अपने कोर्स वर्क को सबमिट नहीं किया है, कोर्स वर्क की फीस को सबमिट नहीं किया है। कुछ विद्यार्थियों ने, शोधार्थियों ने उन्हीं को लेकर नोटिफिकेशन आया और कहा गया है कि इस विभाग में चयनित सभी विद्यार्थी ध्यान दें कि 20 फरवरी यानी कि कल, आज 19 फरवरी को मैं वीडियो शूट कर रहा हूं लगभग सुबह 9 बजे के आसपास, तो 20 फरवरी को आप 20 अपनी फीस को सबमिट कर दीजिएगा। इसके बाद फीस को सबमिट करने की डेडलाइन खत्म हो जाएगी और जिन भी बच्चों का चयन हुआ है इस विभाग में, यदि फीस सबमिट नहीं कर पाते हैं तय तारीख तक, तो उनके एडमिशन को रद्द कर दिया जाएगा, कैंसिल कर दिया जाएगा। ठीक है, सूचना अच्छी लगी तो कमेंट करके बताइएगा। अगली सूचना का संबंध है मनोविज्ञान विभाग से। इस विभाग के बच्चे ध्यान से सुने कि 2023 18 जनवरी 2023 के संदर्भ में एक नोटिफिकेशन दिया गया था, जिसमें बताया गया था कि 2018 सत्र के 2018 सत्र के 19 शोधार्थियों के पीएचडी सबमिशन की जो डेट को एक्सटेंड कर दिया गया था कुछ समय के लिए, जिसके जिनके 5 वर्ष पूरे हो चुके थे या 4 वर्ष पूरे हो चुके थे, उन्हीं विद्यार्थियों के संदर्भ में सूचना है और उनकी विस्तार जो विस्तार करने की तिथि थी पीएचडी की, वो भी हो गई है समाप्त, है ना, वो भी समाप्त हो गई है। तो विद्यालय ने कहा है कि यदि आपकी पीएचडी की तारीख समाप्त हो गई है सबमिट करने की, तो जल्द से जल्द इसको सबमिट करें, नहीं तो जो गैर अनुशासनात्मक भाषा है, क्या करें, अकादमिक उसी शब्द का प्रयोग करना पड़ेगा, नहीं तो ना जाने किसकी कब किस प्रकार से भावनाएं आहत हो जाएंगी। तो भैया ये सभी विद्यार्थी डिपार्टमेंट ऑफ साइकोलॉजी के अपने डिपार्टमेंट की लिस्ट को देख लीजिएगा, अपना नाम, पिता का नाम, आपकी डेट जो एक्सटेंड की गई थी, और भैया अपनी पीएचडी को सबमिट कर दीजिएगा तय समय से, नहीं तो आपको नुकसान हो जाएगा और तहस नहस हो जाएगी आपकी पीएचडी। अगला नोटिफिकेशन और डिपार्टमेंट है, ये कई विभागों को लेकर है, विभाग का नाम थोड़ा हिंदी में है, ध्यान से सुनिएगा। ये सभी का संबंध है, ये डिपार्टमेंट का नाम है पशुपालन एवं दुग्ध उत्पादन, यानी कि जैसे हम डेयरी फार्मिंग बोलते हैं वो वाला एग्रीकल्चर वाला। फिर है कृषि अर्थशास्त्र एंड सांख्यिकी, फिर है कृषि उद्यान, कृषि रसायन विभाग में के 20 और 21 सत्र के पीएचडी शोधार्थी ध्यान से सुनेंगे जिनका चयन हुआ है, क्योंकि विश्वविद्यालय को अब याद आया है, विश्वविद्यालय को अब याद आया है कि विश्वविद्यालय के पास कोई परिसर ही नहीं है, विश्वविद्यालय के पास कोई परिसर ही नहीं है जहां विद्यार्थियों की कोर्स वर्क की कक्षाएं प्रारंभ कर सके। विद्यार्थियों की पढ़ाई लिखाई कहाँ होगी इसकी जानकारी अब दे रहा है विश्वविद्यालय कि हमारे पास परिसर नहीं है, इसका संज्ञान हमें प्राप्त हुआ है, तो उसके लिए एक नई व्यवस्था की व्यवस्था की गई है। अब ये संस्था का नाम भी इसमें दिया गया है। ये कहा गया है कि माननीय कुलपति जी के द्वारा गठित समिति के संयोजक प्रोफेसर ओपी सिंह द्वारा सीमित सदस्यों द्वारा जिन विद्यार्थियों का चयन हुआ है उनके लिए एक परिसर की व्यवस्था की जाए और इसकी कार्रवाई जल्द से जल्द की जाए। यानी कि अभी भी शंका मुक्त नहीं हुआ है विभाग और विश्वविद्यालय, और कब होंगी कक्षाएं, कहाँ होंगी, ये अभी अता पता नहीं है। जो विद्यार्थी मुझे comment करके पूछ रहे थे, फोन करके, सर अगस्त 2020 में कुछ विद्यार्थियों का, दिसंबर 2022 में कुछ विद्यार्थियों का, जनवरी 2023 में पीएचडी में चयन हुआ है, उनकी अभी तक कोर्स वर्क की कक्षाएं कब होंगी, कहाँ होंगी, कुछ अता पता नहीं है। इससे मालूम चला हो कितना ही दयनीय स्थिति में है विश्वविद्यालय। बेशक यूपी चरम स्तर पर है अपने विकास के, ये आप comment करके समझ सक बता दीजिएगा मुझे कि आपके यहाँ कितना डेवलपमेंट हुआ है। अगली सूचना का संबंध है भौतिक, रसायन, वनस्पति एवं जंतु विज्ञान की तरफ से, यानी कि बायोलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री और फिजिक्स। इसमें कहा गया है प्री पीएचडी कोर्स वर्क 19 और 20 के विद्यार्थी अपनी कोर्स वर्क की कक्षाओं हेतु विश्वविद्यालय या काशी विद्यापीठ के मुख्य परिसर के एन पी जी कॉलेज ज्ञानपुर भदोही एवं राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय ओबरा सोनभद्र के समस्त विद्यार्थियों को सूचित किया जाता है कि उनकी कोर्स वर्क का लघु शोध प्रबंध जमा कराने की अंतिम तिथि 20 फरवरी 2023 निर्धारित की गई है। यानी कि ये चार विभाग के विद्यार्थी और इन तीन चार केंद्रों या संस्थानों पर पढ़ रहे शोधार्थी ध्यान से सुनेंगे कि आप सभी अपना शोध प्रबंध 20 फरवरी यानी कि कल जो 20 फरवरी तक जमा करा दें। इसके बाद यदि आप जमा करते हैं अपने शोध प्रबंध को तो उसकी जवाबदेही विद्यार्थियों शोधार्थियों की होगी। विभाग और विश्वविद्यालय आपके ऊपर कानूनी कार्रवाई होने के लिए प्रतिबद्ध है। अगला डिपार्टमेंट है इतिहास, और 16 फरवरी का नोटिफिकेशन जो कहता है कोड नंबर 704 और कोड नंबर 705 यानी कि इतिहास विभाग और प्राचीन इतिहास तथा मध्यकालीन आधुनिक इतिहास विभाग के विद्यार्थी सुनेंगे उन्नीस इक्कीस 2019 और 2021 सत्र के चयनित कोर्स वर्क की जो भी विद्यार्थी हैं अपनी फीस को जमा करेंगे, यानी जिनका भी चयन 19 और 21 के सत्र में हुआ है, अपनी कोर्स वर्क की फीस को जल्द से जल्द सबमिट कर देंगे 22 फरवरी 2023 सुबह 11 बजे तक। और इसके बाद आप लोगों की कक्षाएं प्रारंभ हो जाएंगी स्मार्ट क्लासरूम में। कहां पर? स्मार्ट क्लासरूम में। विश्वविद्यालय के कुछ विभागों के पास कक्षाएं कहां होंगी इसके लिए परिसर तक नहीं है, और कुछ विभागों के पास इतनी सुविधाएं हैं कि क्लास नहीं स्मार्ट क्लासेस होंगी, इसकी सूचनाएं आ गई हैं। सही गलत कॉन्फ्लिक्ट है, द्वंद्व है, द्वैत है, अद्वैत है, या फिर ये नीति है या रणनीति है या न्यू एजुकेशन पॉलिसी का ये प्रारूप है, मुझे नहीं समझ में आता। आपको आ रहा है या आपके जानकारों को समझ में आ रहा है तो comment करके हमको भी बताइएगा। और आपके पास कोई सूचना हो इस विश्वविद्यालय के 2022 के जो फॉर्म आए थे उसकी प्रवेश परीक्षा कब होगी, कहाँ होगी, एडमिट कार्ड कब आएगा, अगर ये सूचनाएं आपके पास है तो हमको भी बताइएगा ताकि हम विद्यार्थियों को बता सकें, वीडियो बना सकें। लाइक शेयर तो आप कर ही देंगे अपनी समझ के अनुसार, लेकिन सूचनाएं सही समय पर मिलना यह आपका अधिकार है, क्योंकि आपने विश्वविद्यालय को फीस जमा करी है। यूट्यूब को तो पैसा दिया नहीं है आपने, लेकिन यूट्यूब आपको जानकारी देता है और जहां आपने फीस जमा करी है वो आपको जानकारी समय पर नहीं देता है। तो किसको देखना है, किसको नहीं देखना है, किसको पसंद करना है, किसको नापसंद करना है और किन की सूचनाओं पर विश्वास करना, ये तय केवल आपको करना है। जो सूचनाएं आपको दी गई हैं उनकी पुष्टि और प्रमाणिकता जरूर कर लीजिएगा और उसको प्रमाणिक किए बगैर मेरी या किसी अन्य यूट्यूबर की बात पर विश्वास मत कीजिएगा, नहीं तो यूट्यूबर यूट्यूब का नुकसान नहीं, विद्यार्थी का नुकसान होगा, विश्वविद्यालय का भी नहीं होगा। आपने इस लंबे चौड़े वीडियो को देखा उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लंबे अंतराल के बाद आपको वीडियो मिल रहा है, क्या करें, समय का अभाव था, कुछ व्यस्तताएं थी, आपको वीडियो नहीं दे पाए, लेकिन जो भी दिया जैसा भी दिया अपनी राय दीजिएगा। अगले वीडियो का वेट करिएगा, ना जाने किस विश्वविद्यालय की कौन सी भयंकर खबर आपके लिए है, क्योंकि खबर अब अच्छी नहीं मिलने वाली है आपको विश्वविद्यालयों की तरफ से, क्योंकि विश्वविद्यालय के जो वाइस चांसलर हैं ना, यूजीसी के जो चेयरमैन भी हैं, ना जाने कब क्या-क्या आविष्कार या कहें कि कुछ ना कुछ करते रहते हैं। तो उन्होंने कुछ किया है 14 फरवरी को, अच्छा तो नहीं है मेरी नज़र में, लेकिन उसका परिणाम तो भुगतना आप सबको पड़ेगा और परिणाम वो अच्छा नहीं है, क्योंकि आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। इसका एग्जाम्पल आपने काशी विद्यापीठ में देखा होगा और देश में लागू करने जा रहे हैं पीएचडी किसी नए नियमों को, उसकी भी बात करेंगे। और आपके पास भी कोई सुझाव हो तो दीजिएगा, खासकर हायर एजुकेशन को लेकर, research को लेकर, क्योंकि मेरे चैनल पर जो अधिकांश वीडियो हैं वो research या हायर एजुकेशन को लेकर ही होते हैं, क्योंकि बहुत कम यूट्यूबर हैं जो इन विषयों पर बातचीत करते हैं। कुछ मेरे संज्ञान में होंगे, कुछ आपके संज्ञान में होंगे, लेकिन सभी के संज्ञान में सभी जानकारी हो, इसके लिए सूचनाओं को शेयर करिएगा। और कौन सी सूचना आपको अच्छी लगी मुझे बताइएगा, और आपका चयन किस विभाग में हुआ है या किस विभाग के लिए आपने आवेदन किया है मुझे बताइएगा जरूर, ताकि मैं वीडियो बनाते वक्त आपका भी ध्यान रख सकूं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।